यहां में fill in the blanks करना है तो यहां पे हम यह बताना है कि coast का ऐसा part ठीक है जो कि वैसा जहां पे land curve जो है जहां पे sea जो है वो three sides से land से surrounded है ठीक है तो उसे हम क्या कहते है तो यहां पे जो most suitable answer होगा वो होगा bay ठीक है लेकिन जब हम larger sense में बात करते है यानि bay से जब बहुत बड़ा area होता है तब हम उसे gulf भी कहते हैं ठीक है लेकिन यहां पे हम bay यहां पे अपना सही answer consider कर सकते है उसे bay बोलते है ठीक है जैसे कि हमारे यहां भी तो है ना हमारा bay of bengal bay of bengal है ना और उसकी बात करें तो क्या है उसके right side में यानि हम कह सकते है eastern side में Myanmar है ठीक है और उपर north के side पे हमारा west bengal का area है बांगलादेश is there और हम अगर west side में बात करेंगे तो west side में हमारा अंध्रप्रदेश है उडिसा है तो कहीं ने कहीं यह बिल्कुल इस तरीके कर्व सा area बनाता है जो की surrounded है land से इधर इधर और यहां पे जो है वो पूरा water का area है तो इस area को हम bay बोल सकते हैं तो यहां पे जो correct answer होगा वो हमारा bay हो जाएगा ओके thank you I hope this question is now more here to you